नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अभी और आप देख रहे हैं Tech Unboxing. और गाइज आज की वीडियो में हम अनबॉक्स करने वाले एक बहुत ही इंटरेस्टिंग प्रोडक्ट जो है एक robotic vacuum and mopping robot. और गाइज ये है ECOVACS कंपनी का DEEBOT U2 Pro। और गाइज ये रहा उसका डिटेल पैकेजिंग। गाइज इस पर्टिकुलर रोबोट में आपको ढेर सारे फंक्शनैलिटीज उन्होंने प्रोवाइड किए हैं, स्पेशली इसका Mopping का फंक्शनैलिटी काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। प्लस इसमें उन्होंने पेट क्लीनिंग किट भी प्रोवाइड किया है और एक स्मार्ट robotic vacuum cleaner है जिसमें आपको इसका डेडिकेटेड एप्लीकेशन भी देखने मिलता है। प्लस एलेक्सा या फिर गूगल असिस्टेंट के साथ भी आप इसे कंट्रोल कर सकते हो और ढेर सारे और भी फंक्शनैलिटीज के साथ आता है और कई सारे एसेसरीज भी उन्होंने इसमें प्रोवाइड किया है। जैसे आप देख सकते हो काफ़ी बड़ा सा और मैसिव बॉक्स उन्होंने यहाँ पे प्रोवाइड किया है। सो यहाँ पे टाइम वेस्ट नहीं करते, डायरेक्टली हम करते हैं इसकी unboxing. सो यहाँ पे जैसे हम इसे अनबॉक्स करते हैं आप देख सकते हो काफ़ी बढ़िया पैकेजिंग में आपको ये देखने मिलता है। और यहाँ पे सबसे पहले उन्होंने एक्सेल डस्टबिन प्रोवाइड किया है और ये काफी स्टर्डी बिल्ड के साथ आता है। उसी के साथ नेक्स्ट कंपार्टमेंट में यहाँ पे उन्होंने क्लीनिंग क्लॉथ प्लेट प्रोवाइड की है और फिर आपको देखने मिलते हैं उसके यूजर मैनुअल और कुछ एडिशनल पेपर वर्क। और उसी के नीचे की तरफ यहाँ पे उन्होंने डिस्पोजेबल क्लीनिंग क्लॉथ्स प्रोवाइड किए जो अप्रोक्सीमेटली उन्होंने सिक्स यहाँ पे प्रोवाइड किए। और फाइनली यहाँ पे आपको उसके कुछ एडिशनल फिल्टर्स देखने मिलते हैं। और साइड में उन्होंने यहाँ पे टैंगल फ्री ब्रश प्रोवाइड किया जो एक एडिशनल ब्रश उन्होंने प्रोवाइड किया है। और नीचे के कंपार्टमेंट में फाइनली यहाँ पे आपको देखने मिलता है वो actual DEEBOT U2 Pro robot. तो ये आप देख सकते हो काफी बढ़िया बिल्ड के साथ आता है। तो इसे फिलहाल हम रखते हैं साइड में। उसी के साथ यहाँ पे आपको चार साइड ब्रशेस भी उन्होंने प्रोवाइड किया है। सो दो एडिशनल ब्रशेस यहाँ पे आपको देखने मिलते हैं। और फिर यहाँ पे उन्होंने उसका मैग्नेटिक चार्जिंग डॉक प्रोवाइड किया है जो आता है उसके पावर अडाप्टर के साथ। सो गाइस जैसे आपने देखा ढेर सारी एसेसरीज उन्होंने यहाँ पे प्रोवाइड की थी। तो सबसे पहले यहाँ पे हम बात करेंगे इसके बिल्ड क्वालिटी की और इसके पोर्ट्स की। तो यहाँ पे आपको कंप्लीटली प्लास्टिक बिल्ड में देखने मिलता है। हाई क्वालिटी प्लास्टिक उन्होंने यहाँ पे यूज किया है जिसमें आपको मैट ब्लैक कलर देखने मिलता है। ऊपर की तरफ आपको DEEBOT की ब्रांडिंग उन्होंने प्रोवाइड की है, ऑटो मोड बटन देखने मिलता है, wifi LED light indicator provide किया है। साइड में आपको देखने मिलता है इसका पावर ऑन ऑफ का स्विच और एक रीसेट बटन। आगे की तरफ 180 डिग्री में उन्होंने infrared anti collision sensor and bumper provide किया है। नीचे की तरफ आपको देखने मिलते हैं उसके फोर एंटी ड्रॉप सेंसर जो यहाँ पे काफी बढ़िया तरीके से उन्होंने प्लेस किए। उसी के साथ यहाँ पे यूनिवर्सल व्हील भी उन्होंने प्रोवाइड किया। एग्जैक्टली उसके साइड में आपको देखने मिलते हैं उसके चार्जिंग कॉन्टैक्ट्स। और साइड में उन्होंने यहाँ पे साइड ब्रशेस के लिए दो नॉब्स प्रोवाइड किए हैं। और एग्जैक्टली सेंटर में यहाँ पे मेन ब्रश का रिप्लेसमेंट ऑप्शन उन्होंने प्रोवाइड किया है जिसमें आप डिफरेंट डिफरेंट ब्रशेस को इंस्टॉल कर सकते हो जो उन्होंने प्रोवाइड किया है इस पर्टिकुलर बॉक्स के अंदर। और उसी के साइड में यहाँ पे आपको देखने मिलते हैं उसके ड्राइविंग व्हील्स जो कंप्लीटली फ्लेक्सिबल है। आप देख सकते हो कुछ इस तरीके से शॉक एब्जॉर्बिंग टेक्नोलॉजी उन्होंने यहाँ पे इसमें प्रोवाइड की है। और नीचे की तरफ यहाँ पे आपको उसका एक कंपार्टमेंट देखने मिलता है जो है इसका डस्टबिन एंड रिजर्वॉयर। और नीचे की तरफ जो डस्टबिन एंड रिजर्वॉयर का कंपार्टमेंट है उसे कुछ इस तरीके से बस आपको रिमूव करना है। तो सबसे पहले यहाँ पे उन्होंने एक multi functional cleaning tool provide किया है और फिर यहाँ पे आपको डस्टबिन का मेन हैंडल देखने मिलता है। तो कुछ इस तरीके से बस आपको इससे पुल आउट करना है और यहाँ पे ये कंप्लीट है डस्टबिन जिसे कुछ इस तरीके से आप ओपन कर सकते हो। अंदर की तरफ यहाँ पे कंप्लीटली जो ड्राई डस्ट है वो अक्यूमुलेट हो जाएगी। और ऊपर की तरफ यहाँ पे उन्होंने फिल्टर नेट और स्पॉन्ज फिल्टर प्रोवाइड किया है जिसे आप काफी आसानी से रिप्लेस कर सकते हो। और ये है हाई एफिशिएंसी फिल्टर। और जो रिजर्वायर कंपार्टमेंट है उसमें आपको देखने मिलता है वाटर इनलेट कवर। तो कुछ इस तरीके से बस आपको ओपन करना है और इसके अंदर वाटर पोर करना है और फिर हम DEEBOT में इसे इंस्टॉल करते हैं। और फाइनली यहाँ पे जो क्लीनिंग क्लॉथ है या फिर क्लीनिंग क्लॉथ प्लेट है उसे इंस्टॉल करते हैं। और यहाँ पे आप सुन सकते हो एक वॉइस प्रॉम्प्ट होता है।
Mopping plate has been installed.
और जैसे हम इसका क्लीनिंग क्लॉथ यहाँ पे इंस्टॉल करते हैं, नीचे की तरफ आप देख सकते हो ऑलरेडी यहाँ पे चार पॉइंट्स में से वाटर इसका ड्रिप होना स्टार्ट हो चुका है। तो बस यहाँ पे हम टेबल पे इसे टेस्ट करते हैं कि एंटी फॉलिंग फंक्शन इसका कैसे वर्क करता है और टेबल पे किस हद तक बढ़िया तरीके से Mopping करता है। सो यहाँ पे बस हम इसका जो ऊपर का ऑटो स्टार्ट बटन है उसके ऊपर प्रेस करते हैं और आप देख सकते हो यहाँ पे ये स्टार्ट हो चुका है और काफ़ी बढ़िया तरीके से एच टू एच क्लीनिंग ये इनिशियली यहाँ पे कर देता है और साइमल्टेनियसली यहाँ पे Mopping भी हो रहा है। सो डस्ट भी यहाँ पे क्लीन हो रही है साइमल्टेनियसली, प्लस Mopping भी यहाँ पे आपको साइमल्टेनियसली मिलता है। और गाइस अप्रॉक्सीमेटली दो से तीन मिनट में इसने कंप्लीट जो टेबल है उसे काफ़ी अच्छी तरीके से यहाँ पे क्लीन किया है, बेसिकली मॉप किया है वाटर की हेल्प से। और प्लस इस वाटर में आपको चाहिए तो आप क्लीनिंग लिक्विड भी ऐड कर सकते हो। सो गाइज यहाँ पे जो पहली क्लीनिंग टेस्ट की वो हमने टर्न ऑन की डायरेक्टली इसके बटन की हेल्प से, बट गाइज इसका आपको एक एप्लीकेशन भी देखने मिलता है। सो यहाँ पे हम देखेंगे उस एप्लीकेशन का एक शॉर्ट डेमो। सो यहाँ पे आपको ECOVACS का एप्लीकेशन देखने मिलता है और यहाँ पे DEEBOT U2 Pro आ चुका है और ये ऑनलाइन है। तो जैसे हम इसके ऊपर क्लिक करते हैं यहाँ पे आपको सबसे पहले डिफरेंट क्लीनिंग मोड्स देखेंगे। तो यहाँ पे है ऑटो क्लीनिंग और गाइज यहाँ पे ऑटो क्लीनिंग में कुछ इस तरीके का पाथ ये यूज़ करता है। उसके बाद यहाँ पे आता है स्पॉट क्लीनिंग जो एक स्पेसिफिक एरिया यहाँ पे क्लीन करता है। फिर यहाँ पे आता है एज क्लीनिंग जो एच टू एच आपका रूम यहाँ पे क्लीन करता है। उसी के साथ यहाँ पे आपको चार्जिंग का बटन देखने मिलता है। सो डायरेक्टली जाके चार्जिंग पे कनेक्ट हो जाता है। और यहाँ पे आपको देखने मिलता है मैग्नेटिक बाउंड्री। तो मैग्नेटिक बाउंड्री इज बेसिकली आप एक मैग्नेटिक स्ट्रिप लगा सकते हो जहाँ पे ये पर्टिकुलर बॉट उसमें एंटर नहीं करेगा। उसी के साथ यहाँ पे आपको इसकी बैटरी देखने मिलती है। एडिशनल सेटिंग्स में जाते हैं, यहाँ पे vacuum power, water flow level, D and D, scheduling, आप स्केड्यूल कर सकते हो इसे। क्लीनिंग लॉग्स में आपने कितना टाइम इसे यूज़ किया था डिफरेंट डिफरेंट क्लीनिंग्स के लिए वो आपको विजिबल हो जाते हैं। तो आप देख सकते हो यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट क्लीनिंग लॉग्स आ चुके हैं जो हमने इसके पहले इसे यूज़ किया है। उसी के साथ यहाँ पे एसेसरीज यूसेज का ऑप्शन आपको देखने मिलता है। तो आप देख सकते हो यहाँ पे साइड ब्रश की लाइफ, मेन ब्रश की लाइफ, फिल्टर की लाइफ आपको काफ़ी आसानी से विजिबल हो जाती है। तो उस हिसाब से आप इन्हें रिप्लेस कर सकते हो। और प्लस गाइज यहाँ पे आपको एडिशनल सेटिंग्स देखने मिलते हैं। फाइंड माई DEEBOT का ऑप्शन उन्होंने प्रोवाइड किया है। तो जैसे मैं इसके ऊपर क्लिक करता हूँ कुछ इस तरीके का रिप्लाई आपको देखने मिलता है इस पर्टिकुलर vacuum cleaner से।
I am here.
और गाइज that's it, यही सारी चीज़ें आपको इस एप्लीकेशन में देखने मिलती है। और गाइज अभी टाइम आता है इसका फ्लोर क्लीनिंग टेस्ट करने का डिफरेंट डिफरेंट मोड में। तो इसका जो क्लीनिंग कंपार्टमेंट है उसे हम रिमूव करते हैं और यहाँ पे जो उन्होंने एक्सेल डस्ट बिन प्रोवाइड किया है, जो स्पेसिफिकली एक डस्टबिन है, उसे यहाँ पे बस इंस्टॉल करते हैं। और आप देख सकते हो यहाँ पे फ्लोर के ऊपर कई सारे छोटे छोटे पार्टिकल्स या फिर जो पेपर्स होते हैं उसे हमने मेस्टअप किया है कंप्लीटली। और यहाँ पे हम टेस्ट करेंगे इस DEEBOT को एप्लीकेशन की हेल्प से। तो सबसे पहले यहाँ पे हम करेंगे इसमें स्पॉट क्लीनिंग। और आप देख सकते हो स्पॉट क्लीनिंग में यहाँ पे जो DEEBOT है कंप्लीटली सर्कुलर मोशन में काफी बढ़िया तरीके से यहाँ पे जो फ्लोर है उसे क्लीन कर रहा है। उसी के साथ सेकंड क्लीनिंग मोड में यहाँ पे हमने इसे टर्न ऑन किया था एज क्लीनिंग मोड पे। तो आप देख सकते हो एज टू एज ये प्रॉपरली यहाँ पे क्लीन कर रहा है फ्लोर को। और एज क्लीनिंग में आप देख सकते हो आगे का जो इंफ्रारेड सेंसर है वो यहाँ पे ऑब्स्टिकल्स को काफी बढ़िया तरीके से डिटेक्ट करता है, मतलब लिटरली टच करके यहाँ पे डिटेक्ट करता है कि यहाँ पे जो ऑब्स्टिकल है वो लेजिट है कि नहीं है, और डायरेक्टली अपना क्लीनिंग प्रोसेस आगे कंटिन्यू करता है, जो इसकी बहुत ही बढ़िया बात है। और फिर हम स्विच करेंगे इसे ऑटो क्लीनिंग मोड पे। और ऑटो क्लीनिंग मोड में आप देख सकते हो यहाँ पे एरिया के एक एंड से दूसरे एंड तक काफी बढ़िया तरीके से ये जो DEEBOT है ये क्लीन करता है आपका सरफेस। और यहाँ पे ये एक भी एरिया मिस आउट नहीं करता है। जैसे आप देख सकते हो यहाँ पे जो सोफा है उसके नीचे भी ये काफी बढ़िया तरीके से वर्क करता है। और लिटरली यहाँ पे जो सोफे के नीचे के स्टैंड है उसके भी ऑब्स्टिकल को ये डिटेक्ट करके काफ़ी आसानी से अपना रूट यहाँ पे चेंज करता है। और जैसे ये पूरा फ्लोर यहाँ पे क्लीन करता है, यहाँ पे इसका टाइम आता है चार्जिंग डॉक पे रिटर्न जाने का चार्जिंग के लिए। सो बस एप्लीकेशन में आपको क्लिक करना है रिटर्न टू चार्जिंग डॉक और आप देख सकते हो काफ़ी बढ़िया तरीके से स्मूथली ये जो पर्टिकुलर DEEBOT है काफ़ी आसानी से यहाँ पे चार्जिंग डॉक पे प्लग इन हो जाता है चार्जिंग के लिए। और गाइज क्लीनिंग के मामले में काफ़ी बढ़िया तरीके से ये क्लीन कर रहा है। हालांकि बहुत सारे लोग मुझे पूछेंगे कि ये ऑब्स्टिकल डिटेक्शन कितने हद तक करता है। सो यहाँ पे टेबल के ऊपर हमने एक डेमो किया था। बेसिकली ये जो प्लांट है उसे हमने प्लेस किया था, जो काफ़ी लाइट वेट प्लांट है। और यहाँ पे आप देख सकते हो जो DEEBOT है वो यहाँ पे क्लीनिंग कर रहा है और इमीडिएटली जैसे ही ये प्लांट उसके सामने आ जाता है इसे थोड़ा बहुत यहाँ पे वो स्लाइड कर देता है और लिटरली थोड़े टाइम के बाद इसे गिरा ही देता है। सो, इसका जो मतलब लाइट वेट ऑब्स्टिकल डिटेक्शन जो फंक्शन है वो इसमें इतनी अच्छी तरीके से वर्क नहीं कर रहा है। सो, आपके कोई क्रूशियल ऑब्जेक्ट्स रहेंगे या फिर कोई भी डेकोरेटिव शोपीस रहता है तो उससे ब्रेक होने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा है इस पर्टिकुलर DEEBOT में।
सो, इसका ये जो पर्टिकुलर सेंसर है, मतलब लाइट वेट ऑब्जेक्ट्स को डिटेक्ट करने का, वो मुझे इतना बढ़िया नहीं लगा इस पर्टिकुलर DEEBOT में। और उसी के साथ हम बढ़ेंगे इसके एलेक्सा कंट्रोल की तरफ, या फिर गूगल असिस्टेंट आप यहाँ पे बोल सकते हो। सो यहाँ पे एलेक्सा के साथ मैंने इसे सेटअप किया था। सो बस इसका जो स्किल है आपको इंस्टॉल करना है और उसके बाद यहाँ पे मैं आपको एक शॉर्ट डेमो बताऊंगा कैसे ये एग्जैक्टली वर्क करता है एलेक्सा के साथ। Alexa, ask Deebot to start cleaning.
I'm starting the clean.
Okay, now your Deebot is cleaning.
Alexa, ask Deebot to stop cleaning.
Cleaning paused.
Okay, your Deebot has stopped.
Alexa, ask Deebot to return to dock.
I'm returning to the charging dock.
Okay, now your Deebot is charging.
I'm starting to charge.
So guys, जैसे आपने देखा एलेक्सा के साथ हो गया या फिर स्मार्ट एप्लीकेशन के साथ हो गया, ये जो पर्टिकुलर DEEBOT है काफ़ी बढ़िया तरीके से यहाँ पे वर्क करता है। और अभी हम बात करेंगे इसके बैटरी लाइफ की, तो इसकी जो बैटरी लाइफ है अप्रॉक्सीमेटली अगर ये क्लीनिंग स्टार्ट करता है तो 110 मिनट्स तक ये कंटिन्यूसली क्लीन कर सकता है। और अगर इसके चार्जिंग टाइम की मैं बात करूँ तो अप्रॉक्सीमेटली 4 टू 5 आवर्स का चार्जिंग टाइम इसे लगता है जैसे ये चार्जिंग डॉक पे इंस्टॉल हो जाता है। सो भाई बैटरी लाइफ के मामले में जी हाँ, बैटरी लाइफ काफ़ी अच्छी है, 110 मिनट्स, बट चार्जिंग टाइम मुझे काफ़ी ज़्यादा लगा इस पर्टिकुलर DEEBOT का। एंड गाइज ओवरऑल ये जो पर्टिकुलर बॉट है काफ़ी बढ़िया है, क्लीनिंग के मामले में भी काफ़ी अच्छी तरीके से रूम क्लीन करता है। आप स्केड्यूल कर सकते हो, मतलब फॉर एग्जांपल अगर मैं स्टूडियो आ रहा हूँ तो एक घंटे पहले ही मैं यहाँ पे इंस्ट्रक्शन दे सकता हूँ कि स्टार्ट क्लीनिंग, और ये कम्प्लीटली जो स्टूडियो है वो क्लीन करके रखेगा। सो ये इसका मुझे बहुत ही अच्छा फंक्शनैलिटी लगा। एंड अगर मैं बात करूँ इसके प्राइसिंग की तो अप्रॉक्सीमेटली 25,000 रुपीज़ की प्राइस में आपको ये DEEBOT मिल जाता है, जहाँ पे उन्होंने इसमें वारंटी भी प्रोवाइड की है और एसेसरीज़ के मामले में भी एडिशनल एसेसरीज उन्होंने बॉक्स में प्रोवाइड की है, जिसकी लाइफ भी आपको इसके एप्लीकेशन में देखने मिलती है। तो जैसे रिप्लेस करने का टाइम आता है एप्लीकेशन में आपको एक कमांड आएगा कि इन्हें अभी रिप्लेस करना चाहिए। सो ओवरऑल एक स्मार्ट बॉट है वैक्यूम और Mopping के लिए। और अगर किसी को इसे परचेस करना है तो लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां पे जाके आप इसे परचेस कर सकते हो। सो गाइस बस यही था आज का वीडियो। आई होप आपको वीडियो पसंद आएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए और ऐसी ही tech रिलेटेड unboxing के लिए प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को। और दोस्तों और एक इंपॉर्टेंट बात, प्लीज़ मेरा फेसबुक पेज और इंस्टाग्राम पेज भी लाइक कीजिए। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।